हेलो एवरीवन, तो I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में अपन डिस्कशन करने वाले हैं कि IDM क्या होता है। ठीक है, अगर आप डायरेक्ट यही वीडियो देख रहे हैं तो मैं इससे पहले आपको रिकमेंड करूंगा कि जो हमारा एक वीडियो है वो valid pull back and invalid pull back के ऊपर बना हुआ है। ठीक है, ठीक है, उसको आप जाके देखिए। ठीक है, तो आज इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं IDM के बारे में, यानी इल्यूजमेंट क्या होता है एंड किस तरीके से काम करता है। अगर आप इसको नहीं जानते हैं यानी आप इसके बारे में प्रॉपरली जानकारी चाहते हैं तो उससे पहले मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि एक वीडियो चैनल पे डाला हुआ है जिसका नाम है valid and invalid pull back. ठीक है, वो आप जाके प्रॉपरली वीडियो देखिए। अगर आपने वो देखा है then तभी आप इसको कंसिडर कर पाएंगे, क्योंकि उसके बाद सेकंड चैप्टर यही आता है। ठीक है, अगर आपने नहीं देखा तो आप देख लीजिए। मैं यहाँ से आपको मार्किंग सिखा देता हूँ डायरेक्ट कि अपने को कैसे वैलिड और इनवैलिड में कंसिडरेशन करना है एंड उसके माध्यम से अपन कैसे इल्यूजमेंट को फाइंड आउट करने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ से क्या हुआ कि आपका मार्केट क्या करता है, ये बॉटम से अपन शुरू कर रहे हैं, बॉटम से आपका मार्केट अप जाता है, अप जाने के बाद डाउन आ जाता है। ठीक है, अब अपने पास क्या होगा कि आपका जो मार्केट है इसके अपन ने दो सिनेरियो रखे कि जब भी आपका मार्केट रीसेंट वाले लो को ब्रेक करेगा वहां पे अपना IDM काम करेगा। ठीक है, वहां पे अपना IDM काम करेगा। ठीक है, मैं आपको बता देता हूं IDM यानी कि इल्यूजमेंट। ठीक है, यानी कि मार्केट ने अगर रिसेंट वाला लो ले लिया तो वो आपका एज ए IDM work करेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए, तो यहाँ पे क्या हुआ कि आपका मार्केट नहीं लिया, then market ने क्या किया कि इसको ब्रेक कर दिया यहाँ पे। ठीक है, मार्केट यहाँ तक हाई बनाया, हाई बनाने के बाद ये थोड़ा सा नीचे तक आया। अब यहाँ पे वैलिड पुल बैक अपना ये वाला होगा। अगर मार्केट इसको ले लेता कुछ इस तरीके से, यहाँ के चाहे विग भी क्लोज करे या कैंडल भी दे, इसको टच होना जरूरी है इस लाइन को। ठीक है, या तो मार्केट यहाँ पे क्या कर सकता है कि मैं आपको लिख देता हूँ, या तो कैंडल क्लोज करें या विक स्वीप करें। ठीक है, दोनों में से अगर कुछ भी होता है तो यहाँ पे ये कंफर्म हो जाएगा। अब जब आपका मार्केट क्या करेगा कि यहाँ पे आने के बाद में अगर इसको टच कर देता है तब क्या होगा, तब आपका ये जो वाला पॉइंट है ये आपका हाई कंफर्म हो जाएगा। अगर मार्केट हाई चल रहा है तो हायर हाई, यह आपका हायर हाई उस टाइम पे कंफर्म होगा।
ठीक है, जब आपका मार्केट अगर इल्यूजमेंट ले लेता है, मार्केट कैंडल क्लोज करे या इसके ऊपर टच करे या यहाँ पर विक स्वीप करे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, चाहे जैसे हो, यहाँ पर आपका एज ये वर्क करेगा प्रॉपर इल्यूजमेंट के। और जब ये चीज होगी तो ये आपका हाई पॉइंट कंफर्म हो जाएगा। अब पॉसिबिलिटी ये है कि जो आपका लो पॉइंट है उससे मार्केट यहाँ से अप जाएगा या कहाँ से अप जाएगा, वो नेक्स्ट वाले वीडियो में अपन डिस्कशन करेंगे। अभी के लिए सिर्फ इल्यूजमेंट के बारे में समझना है कि इल्यूजमेंट आखिरकार होता क्या है और कैसे काम करता है। ठीक है, आगे बढ़िए। अब यहाँ पे क्या हुआ कि मार्केट वापस से आपका अप गया, देन मार्केट यहाँ डाउन है। अब मार्केट इस पॉइंट से अगर लो जाता, ठीक है, ये इंटरनल में आ गया, हालांकि ये इतनी बड़ी जो कैंडल पूरी की पूरी बनी हुई है ये इंटरनल स्ट्रक्चर में, तो आपको मैं एक राय देता हूँ कि आप इंटरनल स्ट्रक्चर में कभी मत पड़िए, यहीं पर आप रहिए अभी तक भी। अगर आपका मार्केट यहाँ पे कुछ कैंडल्स वगैरह लेता, देन मैं सोचता या तो यहाँ पे कैंडल क्लोज होनी चाहिए थी, अगर कैंडल क्लोज नहीं हो तो विक स्वीप करके भी मार्केट यहाँ पे ऊपर कैंडल क्लोज करता, नो डाउट, तब भी मैं इसको इल्यूजमेंट कंफर्म करता और ये मेरा जो पॉइंट है ये मेरा हायर हाई कंफर्म हो जाता, ये वाला पॉइंट। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा अपन। अब क्या हुआ, मार्केट आपका अप गया, ठीक है, इसको ब्रेक कर दिया। इसको ब्रेक करते क्या बोलते हैं वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, वो भी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कशन। अब मार्केट जब आपका यहाँ से अप गया, इसको ब्रेक कर दिया, तो अब अपना लो पॉइंट कौन सा है, ये वाला। अब जब भी मार्केट या कैंडल इसको क्लोज करेगी, ये अपना क्या होगा, इल्यूजमेंट काम करेगा। तो नेक्स्ट क्या हुआ कि मार्केट यहाँ तक आया, अप जाने का ट्राई किया, बट यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, एक कैंडल क्लोज कर दिया नीचे तक। तो पहली कैंडल में तो मार्केट स्वीप नहीं कर पाया, ऊपर से ही थोड़ा हो गया। इस कैंडल में आके मार्केट ने यहाँ कैंडल क्लोज की। अगर यहाँ पे लाइन होती, यहाँ पे कुछ इस तरीके सपोर्ट सपोज करिए ऐसे, तो भी अपन इसको क्या करते हैं, वैलिड IDM समझते इसको। ठीक है, तो मैं इसको लिख देता हूँ यहाँ पे आपको समझाने के लिए। तो यहाँ पे क्या होगा कि ये जो वाला है ये अपना वैलिड क्या हो गया, IDM हो जाएगा। अब जब ये IDM कंफर्म हो गया मेरा, तो ये वाला पॉइंट मेरा हो गया higher high, higher high confirm हो गया ये पॉइंट। ठीक है, इसी तरह से आपको मार्किंग करनी। अब यहाँ पे क्या हुआ कि वैलिड IDM आपने ढूंढ लिया, हायर हाई आपने ढूंढ लिया। अब आपको क्या देखना है, अब आपको देखना है कि जब भी मार्केट इल्यूजमेंट लेता है तो इल्यूजमेंट के नीचे कुछ ऑर्डर ब्लॉक, PY, FVG होता है, उसको लेके मार्केट अप जाता है। वो कब जाएगा, कैसे जाएगा, क्यों जाएगा, वो नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे। लेकिन अभी के लिए मार्केट अगर सेम डायरेक्शन में आगे बढ़ रहा है जिस डायरेक्शन से वो डाउन के लिए आया था, तो यहाँ पे देखिए जब भी मार्केट इसको ब्रेक करेगा तो इसको कहेंगे रियल ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर।
यानी कि बॉस। ठीक है, बॉस का कॉन्सेप्ट थोड़ा आगे भी समझाऊंगा, थोड़ा अभी भी समझाऊंगा, ये दोनों एक साथ होना जरूरी है। तो जब भी आपका मार्केट इल्यूजमेंट ले, देन उसके बाद सेम डायरेक्शन में अप जा रहा है तो अप ही जाएगा, और इस हाई को ब्रेक कर देता है तो यही आपका रियल ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कहलाएगा। कई लोग इसको भी बॉस बोलेंगे, कहीं इसको भी बॉस बोलेंगे, कहीं इसको बॉस बोलेंगे, कहीं इसको भी बॉस बोलेंगे, लेकिन इतनों पे आपको ध्यान नहीं देना। अगर इतनों पे ध्यान दोगे तो फिर आप मार्केट में चोज कहाँ दिखाओगे, राइट। आपको सिर्फ वैलिड चीजों पे ध्यान देना है। तो यह आपका क्या होगा, क्या वैलिड बॉस होगा। यहाँ मैं इसको भी मार्क कर देता हूँ। ठीक है, इस वीडियो में तीन चीजें कवर होगी, कौन कौन सी, हाई, बॉस और आईडीएम। ठीक है, आई होप आपको ये इतना सा स्ट्रक्चर समझ में आ गया होगा जो मैंने बताया। अगेन रिपीट कर देता हूं, मैं समझ में नहीं आया तो। अगर आपका मार्केट डाउन में करेक्शन करने के लिए आता है, देन उस टाइम पे आपका मार्केट क्या करे कि रिसेंट वाला जो लो यानी कि पुल बैक, ऐसे समझ लीजिए आप, रिसेंट वाला जो लो है अगर मार्केट उसको लेता है देन वहां पे आपका इल्यूजमेंट कंफर्म होगा। इल्यूजमेंट कंफर्म होने के लिए जरूरी नहीं है कि कैंडल क्लोज हो, लिक्विडिटी स्वीप हो, कुछ भी नहीं है। या तो कैंडल आके क्लोज करे या विक्स मारे या वहां पे आ, हल्का सा टच भी कर दे उस लाइन को, तो भी वो आपका एज ए कंसीडरेशन IDM में ही काउंट होगा, राइट। अब मार्केट यहां से अगर आपका अप जाता है और इस हाई को ब्रेक कर देता है तो ये आपका क्या कहलाएगा, break of structure. I hope आपको समझ में आ रही होगी ये चीजें। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, सॉरी अब थोड़ा सा यहां से आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे क्या हुआ, आपका मार्केट क्या हुआ, वापिस अप गया, हल्का सा हाई आया, अप गया, डाउन आया, अप गया, डाउन आया, अप गया। ठीक है, लेकिन इस बार इससे ऊपर नहीं गया। ठीक है, तो हर बार क्या करना है, जब भी मार्केट आपका कहीं अप पे निकलता है तो आपको हाई लो वगैरह मार्किंग करनी है। ठीक है, तो यहाँ पे वैलिड पुल बैक कौन सा होगा आप बताइए, थोड़ा सा सोचिए वैलिड पुल बैक कौन सा होगा। यहाँ पे मैं टाइमिंग देता हूँ आपको। अगर आपने ये वाला वैलिड पुल बैक सोचा है तो बढ़िया बात है, यानी कि आप थोड़ा सा चीज़ों को डीपली समझ रहे हैं। अगर आपने ये वाला सोचा है तो भी बढ़िया बात है कि आप चीज़ों को थोड़ा समझ रहे हैं, बट टाइम लग रहा है। ठीक है, अब मैं आपको बता देता हूं आपका जो वैलिड पुल बैक ही ये वाला है, रिसेंट वाला पुल बैक ही अपने को देखना है आईडीएम। तो रिसेंट वाला हाई और लो बनता है, कैसे बनता है ऑलरेडी मैंने मार्क किया हुआ है, लास्ट वीडियो आप जाके देख सकते हैं, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ कि आपका मार्केट है उसने यहाँ पे क्या इल्यूजमेंट ले लिया। अब इल्यूजमेंट लेने के बाद में क्या होगा कि टॉप जो पॉइंट होगा ये हमेशा वी शेप में बनेगा। ठीक है, ये ध्यान रखना, ये हमेशा वी शेप में बनेगा कुछ इस तरीके से, और बॉटम से भी ऐसे वी शेप में ही बनेंगे। ऐसा नहीं है कि ये इधर ऐसे बन के ये ऐसे चले गया तो इसको ऐसे मार्क कर लेंगे, नहीं, ये नहीं होगा आपका, ये हाई होगा। इस वी शेप के अंदर जो भी सबसे हाई पॉइंट होगा उस पर आपको मार्क करना है।
ठीक है, और किसी पॉइंट को मार्क नहीं करना। तो जब भी आपका मार्केट इंड्यूसमेंट ले लिया, यहाँ पे इसने विग मारी अपनी फर्स्ट कैंडल से, ये कंसीडर होगा कि IDM हो गया, तो ये अपना क्या होगा, ये पॉइंट हो गया अपना हायर हाई कंफर्म, ठीक है, कि अपना मार्केट का हाई ये हो गया, ठीक है। अब जब हाई ये कंफर्म हो गया, ठीक है, तो अब अपने को नेक्स्ट क्या कंफर्म करना है कि मार्केट अगर बाई साइड में वापस जाना चाहता है तो इसको ब्रेक करेगा तो वो अपना बॉस होगा, रियल बॉस, उसके बाद रियल बॉस यही है, ठीक है। तो अब आपको मार्केट क्या करना चाहिए, बॉस को ब्रेक करना चाहिए। तो मार्केट क्या करता है, अब देखिए मार्केट डाउन आया, मार्केट ने इसको ब्रेक नहीं किया, लेकिन मार्केट वापस डाउन अप डाउन चल रहा है, ठीक है। अब इस तरफ कैसे चीजें मार्किंग करनी है देखिए, क्या किसी ने क्लोज किया, नहीं किया, सिर्फ यहाँ पे मार्केट ने क्या किया कि आपकी लिक्विडिटी ली है, ठीक है। ये अभी तक कैंडल क्लोज नहीं हुई है, ये सिर्फ लिक्विडिटी स्वीप हुई है। आपका रियल बॉस अभी तक ये नहीं है, मैं पहले क्लियर कर देता हूँ। हाँ, यहाँ पे एक एंट्री मॉड्यूल भी आपको बता देता हूँ। जब भी, भी आपका मार्केट, यानी कि आप समझिए कि ये 15 मिनट का टाइम फ्रेम है या 3 मिनट का, कुछ भी समझ लीजिए आप, 1 घंटे का, जो भी आप समझना चाहें, जिस टाइम फ्रेम पे आप सारी चीजों को देख रहे समझ रहे, अगर उसी टाइम फ्रेम पे एक कैंडल ऐसी बनती है जो आपके मार्केट में, यानी कि ऊपर जो बोझ दे रखा है उसके कैंडल क्लोज नहीं होती है, समझना। यहाँ पे लिख देता हूं, if candle not close, यदि कैंडल क्लोज नहीं होती है और विक स्वीप होती है तो डायरेक्ट आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से एंट्री प्लान कर लेनी, यानी कि थर्ड कैंडल में जो आप बनाते हैं आपका जो भी एंट्री पैटर्न है, जो भी टाइप है, और देन लो तक एंट्री पकड़ लेना, क्योंकि ये एक लिक्विडिटी बेस एंट्री होती है। इसका भी एंट्री लेने का एक पैटर्न होता है जिसपे ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना रखा है, ठीक है। तो अभी इसमें इतनी सारी चीजें कवर नहीं कर सकते, बट I थी इसलिए समझा दिया मैंने आपको। तो अब जब भी आपका मार्केट क्या करेगा कि ऊपर जाएगा, तो अब कहाँ पे आपका क्लोज होगा, तो अब आपका यहाँ पे क्या होगा कि इससे ऊपर क्लोज होना जरूरी है। बट मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे भी कुछ नहीं किया, तो ये भी आपका एज ए लिक्विडिटी काम करेगा और ये बॉस भी आपका लिक्विडिटी काम करेगा, शिफ्ट होते जाएगा जब तक कैंडल क्लोज नहीं हो जाती। यहाँ पे भी कैंडल क्लोज नहीं हुई तो सॉरी, तो देखिए यहाँ पे हुआ क्या है आखिरकार, तो यहाँ पे भी मार्केट ने कैंडल क्लोज नहीं की, तो ये भी आपका क्या हो गया, ये भी लिक्विडिटी हो गई। जब भी मार्केट इसके ऊपर क्लोज कर देगा अपन मानेंगे कि अपना रियल बॉस यहीं पे होगा। अभी तक ये बॉस हुआ ही नहीं आपका। देखिए आपका जो बॉस है वो कहाँ से कहाँ शिफ्ट होता चला गया। आपका जो रियल बॉस है वो यहीं से काउंट होगा, लेकिन शिफ्ट यहाँ तक हो चुका है।
ठीक है, ये शिफ्ट पोजीशन में काम आ चुका है, शिफ्ट होते हुए जा रहा है बार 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 बार, ठीक है, बार बार आपकी सारी चीजें शिफ्ट होती हुई चली जा रही है, ठीक है। सेम इसी तरह से डाउन में होता तो इसको रिवर्स प्रोसेस में दिखा देता हूँ। सेम ऐसे ही क्या होता, लो पे डाउन आया, यहाँ पे भी डाउन आया, यहाँ पे भी अभी तक क्लोज नहीं हुआ, तो जब भी यहाँ देखिए यहाँ क्लोज होता तो यहाँ पे अपन मानते कि अपना बॉस हुआ यहाँ पर, ठीक है। सेम चीजें हैं जो आपने अगर बाई साइड में सीख ली तो सेम चीज आपको इंप्लीमेंट सेल साइड में करना है, उसमें कोई इतना बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपन। अब देखिए यहाँ पे आपका हाई लो वगैरह मार्केट ने बना दिया था, ठीक है। अपन आगे चलते हैं, तो ये मैंने आपको हाई के लिए समझा दिया। अब देखिए लो के लिए कैसे मार्क करेंगे अपन चीजें, थोड़ा सा लो के लिए बताते हैं अपन। अब यहाँ पे क्या हुआ कि आपका मार्केट यहाँ हाई से डाउन गया और ये अप गया। अगर आपका मार्केट यहाँ पे कैंडल क्लोज कर देता, ये बहुत बड़ी विक है तो विक पे मानेंगे, लेकिन समझाने के लिए यहाँ लिख रहा हूँ। अगर आपका मार्केट इसको हल्की सी विक ले लेता है, कैंडल क्लोज कर देता, तो यह आपका क्या हो जाता, लोअर लो कंफर्म हो जाता है यहाँ पे, ठीक है, इस पॉइंट ऑफ टाइम पे लोअर लो। और मार्केट अगर आपका इसको ब्रेक कर देता तो वही बॉस वाली सिचुएशन, तो यहाँ पे आपका क्या होता, बॉस यानी कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो जाता, ठीक है। मैं इसको समझा देता हूँ सारी चीज़ों को लिख लिख के। तो यहाँ पे अभी क्या हुआ कि जो मार्केट है उसने लो ब्रेक नहीं किया, ये कैंडल आई, यहाँ पे भी नहीं हुआ, ये अपना हाई, ये हाई पॉइंट, इसको भी ब्रेक नहीं किया किसी ने, ठीक है, ये यहाँ पे भी नहीं हुआ है, ठीक है, यहाँ पे भी नहीं हुआ अभी तक अपना कैंडल क्लोज, यहाँ पे भी नहीं हुआ है, यहाँ पे आके थोड़ा सा हो गया, ठीक है, इतने टाइम फ्रेम पे हुआ है, यहाँ पे आके काफी टाइम हुआ। तो यहाँ पे आखिरकार हुआ क्या है समझिए, मार्केट ने यहाँ पे क्या किया कि जो ये पीछे वाली कैंडल थी इसकी लिक्विडिटी ले ली, तो ये आपका एज ए इंड्यूसमेंट काम करेगा। मैं इसको लिख देता हूँ यहाँ पे, ये आपका एज ए इंड्यूसमेंट काम करेगा। तो ये IDM कंफर्म हो गया। अब जब भी मार्केट इस वी शेप में बना, सबसे नीचे कौन सा पॉइंट है, विक्स, विग भी जरूरी है, विग काउंट करना आप। तो ये क्या हुआ कि आपका कुछ इस तरीके से वी शेप में बन जाएगा, ठीक है। ये देखिए, तो इस पे क्या हुआ, ये जो वाली लाइन है ये अपनी किसमें काउंट होगी, एज ए बॉस में, ये अपना बॉस होगा अगर इसको मार्केट ब्रेक कर देता है। और ये वाला जो पॉइंट है ये वाला अपना लोअर लो कंफर्म ऑलरेडी चल ही रहा है, तो ये आपका लोअर लो ऑलरेडी हो ही रखा है, ठीक है। ये डाउन में इस तरीके से मार्किंग करनी है।
अब आपका मार्केट अगर वापस इसी साइड में ब्रेक कर दे तो कोई दिक्कत नहीं, चलने दो। अपना लास्ट कहाँ पे हुआ था, चोच, तो चोच में यहाँ से आने के बाद मार्केट आपका अप साइड पकड़ेगा, वो सेकंड सिनेरियो। अभी सिर्फ मैं आपको दो चीज़ें बता रहा हूँ, एक तो IDM क्या होता है, IDM कब लेते हैं मार्केट, जब आपका मार्केट रिसेंट वाला जो हाई है उसको ले ले या रिसेंट वाला जो लो है उसको ले ले। अगर आपका मार्केट बाई साइड में जा रहा है तो बाई साइड में अगर मार्केट जाता है तो क्या करेगा, लो को लेगा। अगर आपका मार्केट लो साइड में जाता है तो हाई को लेगा, ठीक है। और वहीं पर आपको ये चीज़ें मार्क करनी है, IDM और बॉस मार्क करनी है, ठीक है, अपोजिटली, तब आपको चीज़ें आगे समझ में आएगी। अब यहीं से मार्केट आपका अप जाना स्टार्ट कर दिया, आपका मार्केट हाई गया, लो गया, थोड़ा सा हाई गया, लो गया, ये इंटरनल है, इसको काउंट नहीं करेंगे। अब देखिए ये मार्केट यहाँ तक आया, अगर आपका मार्केट यहाँ तक आता देन मैं सजेस्ट करता कि अगर इसकी लिक्विडिटी भी ले या यहाँ पे कैंडल भी क्लोज कर देता तो अपन इसको क्या करते, एज ए कैसे काउंट करते, IDM काउंट करते, बट मार्केट इतना डाउन आया ही नहीं, इसलिए अपन इसको अभी काउंट ही नहीं करेंगे। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, मार्केट अब गया, इस लो को ब्रेक नहीं किया, इस लो को ब्रेक नहीं किया। अब देखिए मार्केट क्या हुआ, ये हाई गया, ये लो लगाया, ये हाई लगाया, ये लो लगाया, ठीक है। अब अपना रिसेंट वाला जो लो है, ये वाला लो है, इसको मार्केट ने यहाँ क्या कर दिया, ब्रेक कर दिया, तो ये क्या होगा अपना, ये हायर हाई कंफर्म हो गया, ठीक है। और ये अपना IDM कंफर्म हो गया, ये अपना IDM कंफर्म हो गया, ठीक है। और अपना बॉस कहाँ पे होगा, ये हाई की तरफ, ठीक है, क्योंकि मार्केट क्या है बाई साइड में, तो इसको तोड़ता है तो रियल बॉस होगा। और चोज कहाँ पे होगा वो नेक्स्ट वीडियो में अपन डिस्कशन करेंगे, उसका पर्सनली वीडियो आएगा। तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा ये, ठीक है। सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ अच्छे से मार्क करके दिखा दी है। उसके बाद क्या हुआ, लिक्विडिटी क्या होती है देखिए कैसे काम करती है। यहाँ पे मार्केट आया, कैंडल क्लोज नहीं, ये लिक्विडिटी स्वीप हो गई अगली कैंडल पे, ये स्वीप हो गई इस पे, और ये लिक्विडिटी स्वीप हो गई इस पे। इस कैंडल की जो क्लोजिंग है वो देखिए कहाँ जाके हुई है, यहाँ पे। यानी कि अगर मैं आपसे क्लोजिंग की बात करूं तो इस कैंडल का जो बॉस होगा वो होगा यहाँ पे, इस कैंडल पे। ये सारा का सारा लिक्विडिटी जोन था। और ये कैसे काम करता है, ये देखिए ये ऐसे काम करता है ये, ठीक है। यहाँ से क्या हुआ, एक दो तीन चार पाँच, यानी कि मार्केट हाई जाना चाहता था, लेकिन बार बार क्या हुआ कि मार्केट मेकर्स इसको यहाँ से डाउन ले जा रहे थे। क्यों ले जा रहे थे आप समझिए, क्योंकि यहाँ पे भी देखिए ये एज ए सपोर्ट के तौर पे काम कर रहा था ये वाला जोन, ठीक है। यहाँ पे काफी सारी लिक्विडिटी यहाँ पे भी पेंडिंग थी पहले, यहाँ पे भी पेंडिंग थी, ठीक है। और ये नीचे से मार्केट आया तो ये कुछ इस तरीके से आपका जोन बनता हुआ चले गया।
तो यहाँ पे भी इसने चार बार पांच बार टैप किया, देन बाई साइड में मूव। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी, बट उससे पहले आप प्रैक्टिस करिए, सारी चीज़ों को जानिए। जल्दी अपन नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much.